नमस्कार G.S.E.B. गादिनगर त्वारा प्रेरित वीडियो प्रवचन श्रेणी अंतरगर आप सवनु हार्दीक स्वागाच्छे आपडे धुरन दस विशय विज्ञानी अंदर प्रक्रन दस प्रकाश अने अनु परावर्तन तथा वक्रिबवन आपडे व्शय पर चर्चा करी रहा जीए आपडे त्रण भाग मा प्रकाश ना प्रावर्तन आने वक्रिबवनन नी शरुआत त्यां सुदी चर्चा करी छे आजे आपडे वक्रिबवन ना विशय वदायरे चर्चा करी शो वक्री भवन एटले मित्रो प्रकाश नू त्रांसू किरण जैरे एक माध्यम मा थी बिजा पारदर्शक माध्यम मा प्रवेशे त्यारे बंदे माध्यमों ने छुटी पाड़ती सपाटी आगड़ती सैज ए पोताने दिशाथी विचलीत थाएचे वांकू वड़ेचे आ एक माध्यम मा थी बिजा माध्यम मा दाखल थाए वक त्यानों वेग जड़ापेनी बदलाई जाएचे अने परिणा में पोताने दिशाथी विचलीत थाएचे आपड़े घणाबदा प्रयोगों द्वारा एननू अवलोकन करियू तू एमाथी एक आजे पुना आपड़ जोईए के जो जो आ लिम्बू छे आनू सामानने कद आप सवने देखातु यशे अत्यारे पन आपने जारे एनने पाणी ना आ पाणी भरेला ग्लास मा मुकी शू तो आपने एनू कद क्यो देखाये छे एनू आपड़े अवलोकन करवानों प्रयातन करिये आ एक लिम्ब किरण अंदर थी जे आवेशे एनू वक्री भवन थाएशे अने वक्री भवन थाये लू जे किरण छे ए बार निकड़े ए वकते ए पोताने दिशा थी विचलित थाएशे परेणामे आपने जे कद देखाये शे ए जरा मोटु देखाये आउँ थतु होईशे गणी वकते उन्डा तड़ावोमा पण आरीते तड़िया आपने उन्चा देखाता होईशे तो आब अधी वक्री भवन थाएशे अपने अभ्यास करे आजे आपड़े वक्री भवन आंक विचे वधारे चर्चा करीशू अने गोडिये लेंस केवा होई एना विचे पन चर्चा करीश तो आपड़े स्लाइड्स द्वारा एने चर्चाने शरू आत करिए आपड़े अत्यार सुधी पुन्द्रावर्तन ना मुद्धा सरूपे प्रकाश नू परावर्तन अंतरगोड अरीसा द्वारा मडता प्रतेबिम्बो बहिरगोड अरीसा द्वारा मडता प्रतेबिम्ब आ प्रकाशना परवरतन अंतरगत चर्चा करी हती हवे वक्री भवन अपड़े छयले केटली कप्रवरुत्ती द्वारा जोईू हतु कि वक्री भवन केवी रिते थायँ जै पाणी मा पैंसिल मुकी ने आपणा प्रयोग करो हतो एरिते आपने डोल मास इको मुखी ने एक प्रयोग जोयो हतो आरिते आपने वक्री भवन ना ख्याल ने समझया था कि एक माध्यम माथी जर प्रकाशनू किरण बीजा माध्यम मा प्रवेशे त्यारे पोताने दिशाथी विचलित वाकू वड़े छे आ गटना वक्री भवन छे आजे आपने मित्रो आज वक्री भवन नी एक वधारानी विशेश गटना पण आपने जूवी छे जे आपने विग्नाने कृते बव अगत्यनी माहिती पूरी पाड़ छे वईग्नानीक रिते आपने समझावशे के प्रकाश नुँगीरण एक माध्यमती बीजा माध्यमने जारे प्रवेशे थे त्यार एक केवी रिते पोतानी दिशा थी विचलित थाए छे कई जग्याई थी केवी रिते वीचलित थाशे अने दर वकते माध्यम बदला शे अथो आतो माध्यम ना आधारे एकेवी रिते वीचलित थाए चे एनी पन आपने थोड़ी समझापशे अने प्रवरुत्तिनो नाम छे काचना लंबगन वड़े थतू प्राकाशनू वक्री काचनो लंबगन आपने वड़ाये जोएलोह है शे मित्रो आ काचनो लंबगन आपणा बद्धामा अटे खुब जगत्त्य हैनोशे आपणै एनी अन्दर एक बड़ उपर कोरो कागड मूकी दीशू एक कागड उपर वे टाकणी मूकी काचना लंबगन आपड़े कागडन एक काचनो लंबगन छे आप सब जोई शको छो हवे एक काचना लंबगन पर O बिंदु O बिंदु ए आपात थातु किरण जुओ तमे E और E F बन्ने टाकणियों आपड़े लगावी छे और E बिंदु माथी पसार थातु किरण ए I 1 जेटलो आपात कोण बनावी रही छे आपात बिंदु ए दोरेला लंब साथे सपाटी ने जे लंब दोरो चे ओमाथी ए लंब साथे I 1 जेटलो खोणो बनावी रही छे आ किरण वक्री बूत थाशे करण के माध्यें बदला शे हवा माथी जारे प्रकाशनु किरण काच माज जशे तो आद किरण वक्री बूत थाशे आन वक्री बूत थाएलो किरण लंब साथे R 1 जेटलो वक्री बूत कोण बनावी छे तमे जो इशको छो आज किरण सपाटी सीडी माटे पुन आपात किरण बन शे अने ए I 2 जेटला खोणे आपात थाशे आ आई तो जेटला एच आगे टाकणी मुकेली होई ए टाकणी थी आपड़ो पथ नक्की थशे क्या कीरण खरेखर बारनी तरप कई बाजु जशे अने पची आपड़े एनो खुणो निर्गमन कोण ए जोईशू तो आपात कोण निर्गमन केवा मड़े छे ए आपड़े चर्चा करीशू आ उपरांत एनी मूर दिशा जो आईए तमने डॉटेड लाइन द्वराजे दर्शावी छे एनी मूर दिशा छे अने E F थी O थाइन ओडेस थाइन G न H तरफ जाए छे ए वास्तविक दिशा मड़े छे तो आ दिशा वच्चे जे स्थानान तर थाए छे एने आपड़े शू काचनो लंबगण, टाकणियो, ड्रोइंग बॉड, पैन अथवा पैंसिल अनी मदत्ति आ प्रवृत्ति जोईए सव प्रथम आई आकरुतिमा दर्शावे प्रमाणे एक काचनो लंबगण छे एने कागणमा अंकित करी देए छी आरे ते काच मां अंकित करेलो जे काचनो लंबगण छे एना पर्थी आपड़े एक सपाटी पर बे टाकणियों लगावी शू अने बे टाकणियों आकरुतिमा तमें जोड़ी शाको छे अहीं लगावेली छे यह एन इफ हवे बीजी 2 टाकणियोंने एविरिते लगावानी छे काचना लंबगणनी 8 साइड मा थी जोतां आपने 4 टाकणियों एकड लाइनमा लागे तो जो आएक टाकणी लगावी अवे जो अबरोबर आ क्यामेरो जो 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 के चार टाकणी ओ अपने एकज लाइन मा लाखशे अबरोबर एक लाइन मा आज बढलाई छे आपने बिल्कुल टाकणी नी पाचर थी जो इए तो आपने बहु श्ट्रेट एकदम सिद्धू त्रणे एकट टाकणी देखाईएश। वेरिते बीजी टाकणी पण लगावीशू। काण के बेए टाकणियों लगावा थी बेए बिंदू नक्की थाश। नेना थी एक रेखा नक्की थाईश। यह आपनू निर्गमन कौन दर्शा। जो आज गयाए एकजेट आपने जो टाकणी लगावीश। तो चारे टाकणियों आपने एक लागशे। एक कजमार्ग मा लागशे काचनी अंदर थी अने बार थी जुई है तो आपने जुदी जुदी लागेच्छे वक्री भवन थाए चें इस पर्ष्ट देखाईश। तो आरी ते काचनों लंबगण जेचे आई याँ दर्शाव्यों छे अन तमें जो इशा को छो के चारे टाकणियों नी ज काचना लंबगण साथे जोडी देशु अने काचना लंबगण साथे जोडी ना यह आज आकरूती मा तमें जोई शको छो के एवी आकरूती मा जोई शको छो एवी जेगरिते आपड़ेल लीटी दोरी देशु रेखा दोरी देशु हवे आपड़े ए रेखा दोर्या पछ प्रकाष ना वास्तविक कीरण जो आ वास्तविक कीरण छे अने ववकरीबूद कीरण जे काचना काचना लंबगन माथी एंटर थविछ Martyr ये कीरण नो आपने अब्यास कारी शुआ जो काचना लंबगन माथी जावा देए छे त्यारेशू थाए छे आ काचना लंबगन छे लेजर लाइट द्वार आपड़ा बरुबबर एने समझी शक्की शू पुना तमें जो बिलकुल लाइट टाकणी परच पड़े छे आना पर थी एक वाद स्पष्ट थाई जाए छे के आपड़ा काचनी अंदर थी जो प्रकाशनू किरण जवा दईये छे तो ए आपणने जे अंदर जो घाटो मार्ग दोरेलो छे तुटक रेखा सिवाए नो वक्री बूत थहेलो मार्ग ए मार्गे आपणने प्रकाशना किरणनू स्पष्ट गति थती होय ए देखाए छे काचना लंबगन माथी आ वक्री बवन थाई छे आज वस्तुने आपड़े टेली टॉप द्वारापण जोई लेए टेली टॉप नी अंदर आपड़े जोई छे के आ एक काचनो लंबगन चे आप सवने देखाए रेओ छे आ काचनो लंबगन आपड़े ए रिते मूक्यों छे के जे थी आ ए बी सी डी स्थान अंकित करेला छे आ ओ बिंदू छे आ ओडेस छे जाथी प्रकाशना किरणनू महत्तम वक्री भवन था शे एले जे आ वक्री भवन था वानू छे हवे आपड़े आ काचनो लंबगन मूकीन आपड़े जोई शकीये छे के आपड़ा जे लाइट छे एक एवी रिते जाए छे खरे खर आ लाइट आ आप किरण जोई शको छो किरणने अंदर जतू बता वानू छे आप जोई शको छो के बाहार निकड़ती वक्रते किरण E और F मार्गे थाईने ज़ बाहार निकड़े शे जुओ तो आ देखाए छे हवे आपड़ा माटे आ बे बिंदू बउ महत्वना थाशे एक O औने बीजू O डेश कारण के आ O बिंदू पासे थी पहलू वक्री बवन थाईू आ हवा माथी किरण काच मा प्रवेश्यू काच मा प्रवेश्यू एटले लंब तरफ वाखू वड़ियू आपए जोईू के आ किरण आम जवानी जिगे लंब तरफ आवियू आवे बीजी वका तेशू थाईू के आ कीरण जेचे O-O डेश ए काच मा थी हवा मा प्रवेश्य chaud तो काच मां थी जारे किरण हवा मां प्रवेश एचे तो आपे जो युद आही जो किरॣ आम थी लंब थी दूर भ थागा च RJ एनु काराण शुत हैूँ काच छेए फवा करता घट माध्यम प्रकाश ये गट माध्यम चे एटले ज्यारे किरण हवा माथी काच मा प्रवेशे त्यारे स्वभावी के यानी जड़प घटे चे और जड़प घटी जाए एटले ए लंब तरफ वांकू वड़े चे और आ કઈશુ, आ કઈરણ ને આપાત કઈરણ કઈશુ, औને આ O O ઔ ડેશ જે કઈરણ મળુ એને આપણે વકરીભુત કઈરણ કઈશુ यहले आपत किरं, आ वक्री भूत किरं, वक्री भूत कीरं, और निर्गमन किरं यहीं तै में जो ही शको छो कि आनों भूत मार्ग जे चे यह छे यह देखाए तमने कम्प्लिट अवे आ जे मार्ग आयो यह वक्री भूत था य injelो मारग आयो हम आप बन्ने मार्ग 1 गजानए समान तर छे एटलिये निर्गमन कीरण अने मुड कीरण हाब बन्ने 10 गजान경 डिर्फ कीरण ए olmas प्रवरुत्ति ने लगता केटलाक तारणों विशे चर्चा करिए। काच हवा आंतरप्रुष्ठ बंदे पर प्रकाश ना किरण ना वाका वडवानू प्रमाण समान अने विरुद्ध होई छे। अंतरप्रुष्ठ देखा A-B-A छे। हवा आ काच अंतरप्रुष्ठ फूपर जरे आ किरण आपाथ थाय। तो आपाथ थाय। जे आम खस्यू तो ए आपड़ा लंब तरफ खस्यू छे लंब तरफ खस्यू छे अने आ कीरण आम आयू ते एथी बार गयू त्या थी लंब ती दूर गयू छे तो आपणने आरीते आ स्पष्ट थाई छे के ओ अने ओडेश आ बन्ने बिंदू पासे थे एनो मार्ग बढ़ खुछे अने परेणा में आपणना बंदे किरणों एक बिजाने समानतर देखाये छे पुन हापडे स्लाइड्स तरफ आविए के प्रकाश नू किरण पातला माध्यम मा थी गट माध्यम मा प्रवेश त्यारे लंब तरफ वांकू वडे छे पातलू माध्यम औने गट माध आ मुद्धा आपड़े पन समझवा जोईए पातलू माध्यम एटले प्रकाशिये रिते पातलू माध्यम औने गट माध्यम एटले प्रकाशिये रिते गट माध्यम माध्यम दढ़नी रिते पन गट होई शेके दढ़नी रिते पन जुदू एनू दढ़ वदार होई शेके दाकला तरीके पाणी अन्य केरोसिन तो पाणी करता केरोसिन आपणे जानिये छे के हलकू छे पाणी करता केरोसिन वक्री भवन वधार कर शे आपड़े आगडे पन जोईशू एटले आ प्रकाशिये रीते घट माध्यम नहीं वाद छे तो पुना आपड़े जोईए के प्रकाशिये रीते घट माध्यम मा प्रवेशे त्यारे ते लंब तरफ वांकू वड़े छे आउप्रांत प्रकाशनु कीरण प्रकाशिये घट माध्यम मा थी प्रकाशिये रीते पाप्रा माध्यम मा प्रवेशे त्यारे ते लंब ती दूर जाए छे अहीं आक्रुतिमा दर्शाव्य प्रमाणे प्रकाश नू कीरण तेना मूड मार्ग थी L-O- एटलू L-O- जेटलू स्थानांतरीद थाई छे आ स्थानांतर ने अपड़ा पार्श्वीय स्थानांतर तो लेट्रल शिफ्ट एटलू कीरण शिफ्ट थाईू छे एम कैशू अना परती एक वाद बिजी स्पष्ट थाई के प्रकाश नू वक्री भवन ए चोकस नियमोंने आधारे थाई छे चोकस नियमों छे वक्री भवनना जेम प्रकाश ना परावर्तन ना पन चोकस नियमों हता एम वक्री बवन पन बीजो बहु महत्वनों अपड़ों कॉंसेप्ट छे अने एने पन बहु चोकस नियमों छे अने चोकस नियमों ने आधारे जा वक्री बवन नी घटना आकार ले छे तो वक्री बवन ना एवा कया नियमों छे एना विशे आपड़े जोईए तो वक्री बवन्नों सौथी पैलो नियम छे के आपात किरण आपात बिंदुए सापाटी ने दोरेलो लंब अने वक्री भूत किरण आ त्रणे किरण एकज सम्तलमा होई छे तो आपणे स्लाइड्स द्वारा जोईया ने के आपणे प्रकाशना वक्री भवन्नों पैलो नियम आ एक माध्यम छे उपरनु माध्यम हवा चे बिजु अंदरनु माध्यम थड़ू गट्ट चे आपात किरण आप जोई रहा छो आपात बिंदुए दोरेलो लंब चे आ अन आत्री जु वक्री भूत किरण आ त्रणे एक ज सम्तल मा होई छे आप एलो नियम छे आपणे बिजा नियम नी वाद करिये तो प्रकाशना वक्री भवन्नों बिजो नियम एस नेलना नियम तरीके ओड़ खाये शे प्रकाशना आपेला रंग औने माध्यमोनी आपेल जोड आपेला रंग औने आपेलू माध्यमनी जोड आप नंने ब photons पस्ट वाध छे एनंना माटे नियम द Hauseलो छे किअ आपईला ची चोकस माध्यमों छे एना माटे नियम जवाद छे तो आपात कोन besond साईन औने वक्री भूत कोन दोन होर आप?? लम्ब आवी गएओ आ खोणो आपातکो आवक्री भूथकोण और अपणर आपणर आपीघील्द सब्सक्राइव y were सब्सक्राइब आपना वक्री भूथकोण आपीर आप अर फिप कुण वुथकोण आपात कोण केटलो तो आपौण वुथकोण आपकरि जीटलो वक्री बवन आंक नी अहिया आपणने इंट्रोडक्षन थाए छे अहिया आपणने अनी महिती प्राप्तत मडवानी शरुवात थाए छे अहीं थी वक्री बवन आंक विशे आपणे वधारे चर्चा करीशू तो साइन शुचे एपण जानी लेए एक टुंकी वाद के साइन ए एक त्रीकोण मितिये गुणोत्तर छे जे काटकोण त्रीकोण में काटखुणा शिवायना बे जे खुणाओ छे एक खुणाओ माटे सामेनी बाजू अने करन एनो गुणोत्तर और आपणे साइन कहिए छे तो अईया साइन आपड़ा माटे आपात कोण अने परावर्तन वक्री बुद कोण अब नेनो साइन नो गुणोत तर अचड रेशे अने अचड आंक ने जा आपड़े वक्री भवन आंक कहिये छिए तो आओ वक्री भवन आंक विशे वधार माहिती मिडविये वक्री भवन आंके शू छे तो बे माध्यमोने जोड माटे थता दिशा परिवर्तन नी आ मात्रा ए वक्री भवन आंक ना पदमा रजु करवामा आवेश वक्री भवन आंक केले बीजु कही नहीं, पन बे माध्यमोंने जयरे जोडती दिशा हो, आपने कोई प्राकाशनू कीरण एउ आपिऊ छे, कि जे एक माध्यमों अथी बीजा माध्यम्मा प्रवेशी रहु छे, तो एवकते बे माध्यमोंनी जोड माटे ए दिशा परिवर्त काच छे, आपड़े केरोसीन जोईये चे, तेल जोईये चे, गलिसरीन जोईये चे, कितला है, पदार्थो आपड़े बद्धा जोईये चे, तो आ वक्री भवन ए बद्धा पदार्थो माँ सर्खू थाशे, आपड़े छेल्ला पिरियड माँ, आपड़े युँ पन जोई तुके पाणी ना ग्लास मा आपणे पैंसील नाकी और आपणे जो युके पैंसील थोड़ी तुटेली जनाई चे अथो आतो युँ देखाये चे आपणे के प्रकाश नू कीरण त्रासू थयू छे तो मित्रोशू काच मा एटलूत थाशे शू केरोसीन मा पण एटलूत थाशे के शू ग्लीसरीन मा पण एटलूत थाशे क्राउन काच मा पण एटलूत थाशे शू बद्धामा आरितेच जशे काम ना, धर्एक माध्यमना आधारे एना वक्री बवन आंक जे छे, एनु मुल्य बदलातू रेतू है छे, अनि ए वक्री बवन आंक, ये माध्यमनी अंदर प्रकाशनी जडप साथे खुब बौँ अंदर दिग्युडायलोगे. एक प्रकास नी जड़प साथे सु सम्बन देच छें, येना विषै आपड़े चर्चा करीशू प्रकास नी जड़प अम पर एक suck हा और थ Nintendo प्रकास नी जड़प आपणने खबर पड़े पची आपड़े एना विजा माध्यमने सापेक्ष केतला प्रमाण मा ए वक्री बहुत करेचे किरणने एना वीशे माहीती मिडवी शकीशू तो आव वक्री बवन आंक विशे वधार जोईए वक्री बवन आंक मनों के ओ मानी लिए के माध्यम एक चेन बीजू माध्यम बे चे तो माध्यम एक माध्यम वेग वीवन और माध्यम बे माध्यम वेग वीटू गाना के बीजा माध्यमनों पहला माध्यमने सापेक्ष वक्रीब और अंक एमनों अर्थ थाए छे तो आम जोई शकीये छे आपड़ के N21 N21 एशू छे तो N21 बराबर माध्यम एकमा प्रकाशनी जड़प भागया माध्यम बेमा प्रकाशनी जड़प येडले के v1 भागः v2 आम N21 बराबर v1 भागः v2 थरशे आब v1 शुचे तो पেला माध्यामा प्राकाशनी जड़पदर्शा अवे छे v2 एबी जा माध्यामा प्राकाशनी जड़पदर्शा જो कोई m એ જે જ તું કે મારે માધ્ધધ્યઇ1 નો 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 માધ્ધ્યાં બેને सापेक्ष्वक्री बवनांक N12 कहे छे आम N12 एटलेशू तो N12 बराबर माध्यम 2 मा प्रकाश नी जड़प भाग्या माध्यम 1 मा प्रकाश नी जड़प बराबर V2 भाग्या V1 तो आरीते प्रकाश नी जड़प ना संदर्भ मा आपडे सव प्रकाश ना किरणों जे रिते जुदा-जुदा माध्यम मा वक्री बूत थाए छे एनू प्रमाण जानी शकी शो जुदा-जुदा माध्यमों मा एक बीजाना कारणे, माध्यमों ना कारणे प्रकाशनु किरण छे एननी गती जड़प मा थोड़ी बदलावावी जाये छे दाखला तरीके कोई माध्यम आपणेम के पाणी तो पाणी निंदर जारे प्रकास नू कीरण प्रवेश से तो ए प्रकास नू कीरण थोड़ुक वांकू वड़ छे एनू काराण सुथ से के प्रकास नी जड़प पाणी मा गटी जाए छे मित्रो प्रकास तो शुन्य अवकास मा पण गती करी छे तो शुन्य अवकास मा गती करे छे न हवा मा गती करे छे ए बन्ने मा कई फेरफार थाए छे तो बहु नहीं वत फेरफार थाए छे के सुन्य अवकाश मा प्रकाश नी जड़ब जेटली चे लगबग एनी खुब नजीक हवामा पण छे येले हवामा बहु प्रकाश ना वक्री बवन नो प्रश्ण थतो न थी लगबग बन्ने नो वक्री बवन आंक सर्खो जेओ गणाई चे विग्णानमा व्यवहारी कृते बन्ने सर्खागणाई चे पण आपड़े येने जानी शुब के सुन्य अवकाश ने सापेक्ष जयरे कोई पण माध्यमनो वक्री बवन आंक गणवामा आवे तो ए आपड़े निर्पेक्ष वक्री बवन आंक गणी शुब माध्यम एक जयरे शुन्य अवकाश होए तो ए वक ते आपड़े एम कहीशु के ए वक्री बवन आंक जे मलव ए निर्पेक्ष चोखो वक्री बवन आंक छे बीजा बदा वक्री बवन आंको सापेक्ष वक्री बवन आंक तरीके आपड़े जानीशु सापेक्ष वक्री आउने जो ही शको छो के सुन्नी अवकाश के हवाने सापेक्षम, माध्यमना वक्री भवन आंक ने माध्यमनों निरपेक्ष वक्री भवन आंक के वाए अने ऐने N1 के N2 एवरिते दर्शा वीशू एदले N21 बराबर ही लग्यों चैने जे ग्याई N1 थही जाये पछी अने N2 आपड़ जोईतु होए ए माध्यम, जे माध्यम होए ए टुंकुमा, एमा हवामा प्रकाशनी जडप भागया माध्यमा प्रकाशनी जडप, हवामा प्रकाशनी जडप नो संकेत आपड़े C लईये छिए, और जेते माध्यमा प्रकाशनी जडप नो संकेत आपड़े V लईये उदार अन तरीकी जुई ये तो पाणी नो निर्पेक्ष वक्री बवनांक 1.33 छे अवा वक्री बवनांक कैशू हो एटले अनो मतलब शू थाए येनो अर्थ शू थाए तो अर्थ एम थाए कि हवामा प्रकाशनी जड़प अने पाणी मा प्रकाशनी जड़प आ बंदेनो गुणों तर एक पॉइंट तेतरीस छे वक्री बवनांक 1.33 टतले अनो मतलब आज थाए तो आरीते आपड़े एनने समझीशू जुदा जुदा माध्यमों मा प्रकाशना वक्री बवनांक जुदा जुदा होये शे और आपड़ी आजू बाजू व्यवहार मा आवता गण वक्री भवन आंक नहीं आपेलड शे दाखला तरीके द्रव्य माद्ध्यम वाय्यूनी वाध करिए तो वक्री भवन आंक एक पॉयंट शुन्य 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 त्रण बरस माध करिए तो 1.31 पानी तो 1.13 ती 13 अलकोहल तो 1.36 क्यरोशिन तो 1. συν माैश्ट तामें जो ईश् 46, एक पॉइंट छे ताड़ीस, टर्पेंटाइन तेल, आपड़े बहु उप्योग कर तर्पेंटाइन नो कलर करता होए वका ते पन उप्योग थाये छे, तो ए पन एक पॉइंट सुड ताड़ीस, पाणी करता प्रकाशी रिते गट्ट छे, बेंजिन, बेंजिन 1.50, अमा M क्या वाए छे, हिंदी मा, गुजराती मा सेंधा, लून क्या वाए छे, एनो वक्री बववनांक 1.54 थाये, गट्ट फिलंट का आच, एनो वक्री बवनांक 1.55 थाये, रूबी, एटले मानिक्य, एनो 1.21 थेर वक्री बवनांक थाये, निलम, 1.60 तेर, अने सौथी ताड़ीस जिटलो वक्री बवनांक थाएशे तो आरी ते आ बदा माध्यमोना वक्री बवनांक को तमारे परीक्षामों याद राखवानी जरूर न थी आतो मात्र जानकारी माटे छे पन आपड़े जानवा जोईए आपड़े एक पश्चताने समझ केडव विज जोईए कि कईू माध्यम सहुथी वधारे वक्री बवनांक धर आवे छे के कई 32 माध्यम सवस्थी ओचो वक्री भवनांक दरावेचे आपन ने आशरेतो खबर होय जू आ बद्धा माध्यमुना वक्री भवनांक नी तो आपने पूछवामा उता एली जर्परा प्र schण माँ अने पनने मनमता था एली परश्णalah की करोत rif ब्लुखी है प्रकाशी गट रिते वा जारे वक्री भवनां के रो सिन्नू छे तो आपने यहना जवाब ना पर्थी मडवानों प्रयत्न था शे तो आरी ते आपड़े जो ही शक्किये छिए के जुदा जुदा प्रश्णों ना सॉल्यूशन आपड़े के वी रिते माड़े छे मित्रो आ प्रकाशी यह रिते गट माध्यम ए बहु अगत्यनू छे काणके दड़ माध्यम जुदू छे गट जुदू छे अपड़े स्वाभावीकरिते आपड़ा मगजमा एवो ख्याल छे के जे गट एटले बदा दड़ थी जगट होय पने वू जरूरी ना थी प्रकाश थी आँकोनी आगड़ चर्चा करिए के वधू दड़ गंता दरावतु माध्यम प्रकाशी यह रूरी नथी केरोसिन नी दड़ गंता पाणिनी दड़ गंता करता ओची होवा छे ता तेनी प्रकाशी यह गंता पाणिनी प्रकाशी यह गंता करता वदारे छे अपड़े जोई आप अगर नो टॉपिक लई जीए छे गोडिया लेंस नो उपियोग तामें जो ही शको छो आज ये स्लाइड देखाए छे मां के विलोडी काच ये आपने बदा जुदु जुदु वांचवा मांटे उपियोग करिये छे जे वक्राकार होए छे आपने नजीक नी वस्तुव आपने लेंस मांटे जरूरी पदो नी हवे आपने व्याख्या करवा जही रहाशी है इतले एक करता पहला आपने जरा एक कात बे वीडियो जुए जेना थी आपनने खबर पडशे के गडियारी के विरीते पोतानी आँख उपर बिलोडी काच अथा तो वहिर गोड लेंस म आपनने स्पष्ट देखाएशे तो आरीते आपने बदा जानी शकिये छे के व्यवहार मा आप बिलोडी काच बह उपियोगी छे बहीर गोड लेंस खुब ज उपियोगी छे आपड़ा माटे तमे जोई शको चाएक एक नानो नानो भाग आपनने सुक्ष्म देखाएशे इले आपनने वदारे स्पष्टता थाई जाए आ गडियार ना भागो जोवा माटे आपने बहीर गोड लेंस नो उपियोग करिये छे आरीते आपने गणी बदी जगी आए आप गोलिय अरीसाओनों उपियोग करता हुए छे मित्रों आ लेंस आप फोटा में जोई शको च जह मती प्रकाश बीजी तरब जयी शके छे लेंस अन अरीस आमा आ बंदे मां मुख्य फेड फेर जो होई कोई तो अ फेरत छे कि आपर दर्शक मांद्यां जहरे अरीसा आता ए प्रकाशिया दिते अपार दर्शका आता इतले आपणे बदा एनी पेले पार जोई शक्ता न सवाल ना तो आमा आपड़े वक्री बवन जोई शू एटले पेला मा परावर्थन ना मा वक्री बवन एमा आपड़े अपड़े अभ्यास कर्यों छे तो आपड़े गोड लेंस बन्ने तरफ थी आ तरफ थी पण वक्राकार चाना आ तरफ थी पण वक्राकार चाना आपड़े बन्ने तरफ थी वक्राकार चाना बद्धा लेंस कई बन्ने तरफ थी वक्राकार होई जरूरी न थी कोई लेंस एवा पण होए का जे एक तरफ थी ज़ वक्राकार होए अन्य आप अन्य तरफ थी वक्राकार होए यहने आपड़े द्वी बहिर गोड काईशू यह द्वी बहिर गोड एरिते द्वी अंतर गोड पण मडशे तो आपड़े आ लेंस नी आ रिते चर्चा करी शकीए छीए बीजी वाद करिए के लेंस नी सपाटी आपड़े बदाये जोई के जो बहारनी तरफ उपसेली होए तो यहने द्वी बहिर गोड क्यावाई जेने सामाने रिते बहिर गोड लेंस क्यावाई छे ए अभीसारी लेंस पन क्यावाई छे ए अभीसारी शा माटे क्यावाई छे कारण के अभीसारी एटला माटे क्यावाई छे के बद्धा कीरणोंने केंदरीत करे छे आपड़े एक प्रवरुत्तीना वीडियो द्वारा जोईए के केवीरीते केंदरीत करे छे एपेला animation जो इलिए आ बहिर गोड लेंस चे दा समांतर आपात था एला किरणों बद्धा वक्री बुद्धें जुओ F पर बेगा था शे यहले आ बद्धा किरणोंने शू करे चे तो क्यांदरीत करे चे एले क्यांदरीत करे चे एतला माटे आ लेंस ने अभी सारी लेंस कहवामा आवे चे अहीं एक वीडियो बतायेलो चे जो जो बरोबर आ वीडियो मां आपनने खबर पडशे के जो अब बहिर गोड लेंस मुक्यों चे न प्रकाशना बन्ने किरणों जे देखाई दिया चे तम जो देखाई चे पातरों ये भी लोड़ी कात चे एले बहिर गोड लेंस एले बहिर गोड लेंस मुक्यों पछे बहिर गोड लेंस मुक्यों आपने समान तर आपात करिये तो जो बन्ने किरणों आगर जिन क्याक मड़ता हो यो बास थाई शे तो ये बन्ने किरणों आगर जीन मर्शे अम ने चोकिस वाद छे एल यह ँब मर्शे एटले आपणयम कई सक्एे किbas तो आने भेखा क्रतों बहिरुन लेंश ए अभीसारी लेंश कहँए छे यह बहिरुद लेंश ने आपने अभीसारी कहई चे जय तारश गोडर है धोơi दिवी अंतरगोज लेंस नी बनने सापातियो डंदर नी तरफ वडरेली होये तितों अंतरगोज लेंस दिवी अंतरगोज लेंस nS 6 पने कइशू गहिए अपने अपसारी छे नूं कारण जुओ कि आ एक मानो के लेंस छे समान तर आपाथ थाएला किरण आरी ते वक्रीबुद्थाईने मिजी बाजु जाए छे एब या बेगा थाता ना थी पन आपने ए अरीशानी तरफ जे वस्तु आती ए तरफ आपने बेगा थाता होयो भास थाए छे मातर एरले एक किर किरणों आपने बंद्लें बध्धान देखाई रहा शे इब्या जूओ एक बीजाती दूर जाइरी अन्या आभ अपसे ऐट लेंस अंतर गोड लेंस चें जें किर्णों ने एक बिंदू ये भेगा करवाणी जग्याई वहां फिलावी देशिंव करी अंतर गोड लेंस ने आपड़े अपसारी लेंस करी ऑपड़ेयचे और आपड़े आ प्रवृत्ती बहुञ्य शरण प्रवृत्ती चैंश्वक आपने खबर पड़ी शके छे कि अंतर गोड लेंस के विरीते की रणों स्पष्ट देखाई छे आपने कि बदा की रणों तेक बीजा थी दूर जयी रहा छे जुँ आईया एक बीजी प्रवरुत्ती करी छे जिना द्वार आपने लेंस नी वधारे ख्याल आवशे अंतर गो पहने जहे जी आवा पोज मां जोई शक्षो क्या वच्चे धार जे देखाई छे आपण लेंस ने धार एकदम पातड़ी छे जहर अंतर गोड लेंस है अंतर गोड लेंस अपने बहुर महत्म आ थाषे जह明 आपडे लेंसा आओ के विर्थे कट धर न गुरोण अब जरी जाए लेंस्टा नहीं माटे अपड़ीज व्याक्षे आपड़ी अठीश। तो आपड़े क्रमश एक एक स्लाइड द्वारा एने पन जोईए लेंस नूँ सवव प्रतम वक्रता केंद्र अने वक्रता त्रीज़या मानो कि आ एक बहिर गोड लेंस चे अने आ गोडाकार कवच मथी एने आपड़े कट करेशे कापेशे तो गोडाकार कवच बंदे बाजू होई शक्या छे एटले आपणने वक्रता केंद्र जे मडवानो ए बे मडवाना मित्रो एक तरफ एक विजू एक वक्रता केंद्र बिजी तरफ विजू वक्रता केंद्र तो आरी ते वक्रता केंद्र आपड़े समझी शक्या छे के जे गो आप जो युशो तमें ए माप आपड़े वक्रता 30 तरीके उडखाईशू तो हवे आपण नेस पष्ट तैगो पेलानी जेम अच्छे और इसामा जेम माप आपड़े एज रीते आनी अंदर पण आपड़े व्याख्याओ करवानी छे गोडाकार कवच पेलामा एकत तरफ अतू अमा बन्ने तरफ आऊशे बस आटलो फरक्ट् से अंतर गोड माटे तरफ जुदू आँशे체적ू अंतर गोड के बरिदे बनेए जू आ अंतर गोड आ रिते बनेशे अन अंतर गोड मा बन्ने कवच ना केंद्रो एज व्याख्या तो एनी एज रेशे कजे गोडाकार कवच मा थी अंतर गोड लेंस बन्यों चेना केंद्र ना केंद्र ना आपड़ वक्रता केंद्र कैईशू तो आरीते आ गोडाकार कवचो बहु अगत्ते नाचे अहीं आपड़े जोई शक्किये छे के लेंस ना बन्ने बाजुना केंद्रो आपणने मड़े छे बे बाजु वक्रता केंद्र मड़े एटले एने आपड़े C1 औने C2 एरते नाम आपीशू एरीते मुख्य केंद्रो पण बे अमड़े एने आपड़े F1 औने F2 कईशू तो क्रमशा एनी पण आगडवात करिए सवती पहला वक्रता त्रीज्या पची मुख्य अक्ष जोई लेए बन्ने जे वक्रता केंद्रो आपणे जोया ये वक्रता केंद्रो माथी पसार था तो काल्पनीक अक्ष येटले वक्रता मुख्य अक्ष वक्रता केंद्र माथी पसार था येने आपड़े मुख्य अक्ष अंतर गोड लेंस माटे जोई है तो C1 और C2 आपने अंतर गोड लेंस नो मुख्य अक्ष मड़ेशे कालपनीक अक्ष छे जे बनने वक्रता केंद्रो माथी पसार थाएशे प्रकाशियक केंद्र तो आ जो तमने देखाएचे जे अंतर गोड लेंस होए तो यहनी बरोब्बर मध्यमा जे बिंदू छे यहने आपने प्रकाशियक केंद्र अथवा तो ओप्टीकल सेंटर कैशो बहिर गोड लेंस मा अपने आप जोई शको छे वेलकुल मध्यमा होए अने अने प्रकाशियक केंद्र अथवा तो ओप्टीकल सेंटर जेने आपने ओ ध्वारा दर्शाव अपड़ा लेंस ना प्रकाशिया केंद्र नक्की थाई से मित्रों अपड़ा लेंस ना मुख तरब जाईए के जे आ प्रक्रण मा अपड़े दर्वकते जुओ अरीसो होई के लेंस होई बन्ने माटे आ वात बहु अगत्यनी छे अरीसो होई तो पने वात करे ली छे के जे मा मुख वक्रता तरीज्या करता तो कोने कईशो एकशेटली तो जरा टेबल टॉप मा आपड़ा फूना जोई एक वखते के मानो के आ एक आपड़ो अंतर गोड़ लेंस छे तो अंतर गोड़ लेंस जे होई यहनू आ वर्तूडाक सपाटी छे जुओ आ वर्तूडाकार सपाटी नो जे व्यास बने ए व्यास ने आपड़ो मुख कईशो हाँ लेंस नू मुख केवाई एरीते बहिर गोड़ लेंस होई तो बहिर गोड़ लेंस मा पन आ वक्राकार वर्तूडाकार जे सपाटी बने ए वर्तूडाकार सपाट इनु जे व्यास बने ए व्यास ने आपड़े शू कईशू ए व्यास ने आपड़े कईशू एनू मुख्य मूख लेंस नू मूख कईशू तो आरी ते आपड़े या बनने मुद्धाव विशे चर्चा करी शक्किये शेके लेंस नू मूख्या आपड़ा लेंस के वामा आव आवा लेंस ने काणके आपड़े यह दर्वकते मूख ए वक्रतात रिज्या करता नानूज हशे एटले आ लेंस माटे पन साचू छे अने आगर जे अरिसाओनी चर्चा करी समित्रों ए अरिसाओनी चर्चा माटे पन आज वाज साची छे के अरिसाओमा पन जे दर्पण आपड़े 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 खास जानाओ जोईए बद्धा आरिसाओमा पन आपड़े लागू पड़तु नथी आपड़े आपड़े एक प्रवडुत्ती करी आपड़े खुब जगत्त्य नीचे मित्रों बहिर गोड लेंस ना मुख्य केंद्र मेड़वा पड़े प्रवडुत्ती करवा माटे पुनह आपने एक चेतवनी छे के आपड़े प्रवडुत्ती करती वकते सूरिय ने सीधों के लेंस माथी जोवो नहीं एम करवा थी आखने नुक्षान थाई शके छे यहना माटे जरूरी साधनों छे बढ़िर गोड लेंस ने यह चेक बहिर गोड लेंस लिदोलो चे एने कागड उपर आपड़े एने सुर्यानू प्रतिभिम जो आ टपकू देखाएचे कम्प्लेट व्यवस्थित गोड गोड टपकू जे देखाएचे ए टपकू ए सुर्याना किरणों केंदरित थाया अने जो अवा उश्मा बहु प हवे आपड़ेना अवलोगानों जो ईए कागड पर मड़तू प्रतिभिम सुर्यानू छे सुर्यानू प्रतिभिम केंदरित थाई आपण कागड पर मड़े चे ऑनन बहुज बद्धा कीरणों जयारे मड़े आपन तो सूरिये प्रकाश बहिर गोड लेंस द्वारा केंदरीत थायो अने उष्मा बाउज बद्धा कीरणों ना कराने बाउज बदी उष्मा उध्पन न थाई एटला माटे कागड सड़ागवा लाग्यो तो आरीते आपने आ प्रवरु जोई है जेथी आपड़ी आखो नो जे रेटीना चे एना कई नुक्षान ना थाय अन्य था शू थाय कि आ बदा वधारे पड़ता प्रकाश ना कीरणों केंदरीत थें जेम कागड ने सड़गाव यमा आपड़ी रेटीना आपन बहु नाजू खोई छे एनने पन नुक् प्रयोग करती वख़ते कोई शिक्षकनी अथ्वा मातापितानी जोड़े रेनेज करवो जोई है एटले एरिते प्रयोग करीशू अने अपड़े एक वस्तु बिजू नक्की करियो यहा के जे सूरियनू प्रतिभींब आपणने देखानू ए प्रतिभींब बहु नानुह अने इस पष्ट प्रतिभीम ज्या देखायो ज्या बद्धा किरणों केंदरीत थाई गया ए बिंदू मुख्य केंदर थाशे अने ए मुख्य केंदर थी आपड़ा ओप्टिकल सेंटर सुधीनू अंतर यानी केंदर लंबाई थाशे तो आपड़ा वेने स्लाइड द्वरा जोई लेए के मुख्य केंदर कोने कईशू मानों क्या बहिर गोड लेंस चे समानतर आपात किरणों बद्धा वक्री बुथाया आने जो मुख्य अक्ष पर एक बिंदू एक केंदरीत थाया ए बिंदूने आपड़े F2 कईशू क्यों F2 कारण के F1 पन मढ़वानु छे F1 बिजी तरफ मढ़ छे जो मानों क्या बायर गोड़ लेंस चे आ बाजू थी कीरणों, बिजी बाजू थी, विरुद बाजू थी कीरणों ऎंटर थाया तो ये आपाथ थाई याने बद्धा बेगा थाशे ए बिंदू आपणे F1 कईशू, ए मुख्य केंदर थाशे, आम अही आपणने बे मुख्य केंदरों मड़ेशे, F1 आने F2, ये रिते अंतरगोड लेंस नी वाद करिए, अही जू अतमे अंतरगोड लेंस पर आपाथ था क कीरणों, अपसारी लेंस चे, ये बद्धा कीरणों ने शू करीदेशे, तो ये विखेंद रित करीदेशे, अने आपणने ये भास करावेचे के अंदर मुख्य केंदर पर मड़ता हो, तो आउँ आपणने F2 मड़ेशे, अनने बीजू F1 आपणने आरीते मड़ेशे जू तारीते अंतर गोड लेंस ना पण बेय मुख्य केंदरों बन शे, आपणा बदा माटे, हवे आपड़े लेंस नी केंदर लंबाई नी वाद करी लेए, आपड़े वाद थाई ती के सूरियनू जे प्रती भी मड़िव, त्या थी ओप्टिकल सेंटर सुधिनू अंतर ये आपड़े केंदर लंबाई जेनू संकेत छे, बीजी एबिसेडी माँ F, एटले आपड़े अने F वड़े दर्शावीशू, एज रिते जो अंतर गोड मानों के आपड़े लेंस लेए, तो आई या आपा थाता समा अंतर कीरणों विकेंद रित थाए छे, औने अंदर आप केंदर सुधिनू अंतर एनने आपड़े व्याख्याईत करीशू, केंदर लंबाई तरीखे, तो आरीते आपड़ा लेंस नी केटलीक बाबतो बरोबर आपड़े स्पष्ट करीशें, हवे आपड़े केटलाक प्रश्णों ना मुल्यांकन द्वारा, आप सवनी आजनू ज आपड़े मुल्यांकन करीशू, सवथी पहलो प्रश्ण जोईए, स्लाइड मा, के वक्री भवन आँक शू दर्शावे छे, तो आपेल कोई बे माध्यमों नी जोड माटे थता, दिशा परिवर्तन नी मात्रा ए वक्री भवन आँकना पद मा रजू करवामा आवे छे, दि एक प्रश्ण गडी आड़ी कया लेंस नो उप्योग महत्तम करेशे, तो आपड़े जोईतु के गड़ी आड़ी ये बहिर गोड लेंस नो उप्योग बहुच करेलो, बहिर गोड लेंस नो उप्योग करवा थी, आपणने नजीक नी ना नी रहेली वस्तू, ए खुब ज मो लेंस आणी ते उप्योग करवा म आवे तो ए नानी वस्तू मोटी देखाए तो है मोटी देखाएelu e लंब तरफ वाँकू वडशे के लंब थी दूर जशे केम तापड़ा बद्धा जानिये चे के हवा माथी पाणी मा प्रवेश्थु प्रकाश नू त्रासो किरण लंब तरफ वाँकू वडशे कारण के पाणी हवा करता प्रकाश ये रिते गट माध्यम चे पाणी चे गट पाणिमा आपने तराशू प्रवेशे ऐसे वक्री भवन थाया जेश वाब आवीक जवाब मलने चुँ लंब तरफ वाखू वडशे तो हाँ लंब तरफ वाखू वडशे feelings इमा जारे किरण प्रवेशे त्यारे यानी जड़ब गट शे काण के पाणी छे गट माध्यम छे हवा करता एटले गट माध्यम होए तो हवा माती जारे गट माध्यम मा प्रवेशे त्यारे एनू किरण जे छे ए वक्री बूत थाए अने वक्री बूत थाए अने लंब तरफ आम वक्री बुत्तो बदा मा था है पन जयरे गट्ट्यम्मा प्रवेशे पातला माध्यम्मा थी त्यारे ए लंब तरफ जतू होई छे एले आमा लंब तरफ ए वाकू वडशे बिजो प्रश्न जुईए प्रकाश हवा माथी 1.50 वक्री बवन आंक धरावती काचनी प्लेट मा प्रवेशे छे काचना काचमा प्रकाशनी जड़प केटली हशे शुन्द्याव काशमा प्रकाशनी जड़प त्रण गुण्या दसनी आठ गात मेटर प्रती सेकंड छे आपणने आपेलू छे आपणे काचमा प्रकाशनी जड़प केटली थशे ए जानवू छे तो ही आपणे जानिये छे काचनो वक्री बवनांक N ग्लास जुओ NG आपणने वाद थाईती के जयरे निर्पेक्ष वक्री बवनांक नी वाद करीशू त्यारे आपणे बद्दा आएने N1 के N2 करीशू माध्याम एक होई तो N1 क्यावाई माध्याम 2 होई तो N2 ग्लास कहिये छे तो ए ग्लास एकले NG कहीशू जो पाणी होई तो NW एकले वक्री बवनांक पाणी नो निर्पेक्ष वक्री बवनांक पाणी नो यहाम आपणे जुदा जुदा माध्याम माटे संकेतो करीशू तो आई काचनो वक्री बवनांक NG बराबर 1.50 थाशे जानिये छे के सुथा निर्पेक्ष वक्री बवनांक तो सुन्य वकाष मा प्राकाष नी जड़प भागया जेते माध्यम मा प्राकाष नी जड़प पन सुन्य वकाष मा प्राकाष नी जडप ने आपणे C वड़े दर्शाविये छे और जेते माध्यम मा प्राकाष नी ज G एटले के वक्री बववणांक काच नो अव सीशूँ छे तो बराबर करे न किम्मत मूखी है सेनी किम्मत थशे त्रोण गुणिया दस नी आठ गात भागया nG एटले गलास नो वक्री बववणांक काच नो वक्री बववदांक, आपणे रकम मा आपेलो छे एक इटलो छे तो 1.50 तो 1.50 आपड़ त्रोण ने 1.50 वड़े भागिये तो 2 आवशे आम 2.10 नी 8 गात मिटर प्रती सेकंड एटलो काचनी अंदर प्रकाश नो वेग थशे तो आरी ते आपड़े प्रकाश ना वेगनी वाद करी हवे एक बीजो प्रश्णा छे के तमने केरोसिन, पाणी अने टर्पेंटाईन आपेल छे आपई की शेम प्रकाश सवथी वधू जड़प्थी गती करे छे त्रण माद द्यमों आपन नहीं आपेला छे पैलो छे केरोसिन, बीजू छे पाणी अने त्री जुट्टे टर्पे केरोसिन, पाणी न टर्पेंटाईन त्रणे ना वक्री बवनांक जो मड़ी जशे तो आपनने खबर पड़ी जशे के प्रकाश सवथी वधार एन तकलिप पड़शे जवामा तो यह आपड़े कोठो जोई है नू यहाँ जू अतमे पाणी नो वक्री बवनांक एक पॉयंट टेतरीस छे चयरोसिन नो वक्री बवनांक एक पॉयंट चुमवाड़ीस छे अने 30 द्रव्वेजे आपने अतु तर्पेंटाइन तो तर्पेंटाइन नो वक्री बववनांक आपना माटे छे 1.63 तो अवे अनुँ एक्स्प्लेनेशन नो जवाब लगी क्या उप्रोक्त कोष्टक पर्थी स्पष्ट छे क्या कैरोसिन नो वक्री बववनांक एक पॉइंट चुम्वाडीस छे अने टर्पेंटाइन नो वक्री बववनांक एक पॉइंट सूड़ताडीस छे अने पाणी नो वक्री बववनांक एक पॉइंट तेतरीस छे त्रणे वक्री बवन आंको मा सौथी ओछो वक्री बवन आंक कोनो थयो मित्रों तो ये थयो 1.3 पाणी नो एले सौथी ओछो वक्री बवन आंक पाणी नो थयो तो ओछा वक्री बवन आंक वड़ा माध्यम मा प्राकाशनी जड़प सौथी वधारे होये सौथी वदारे जड़प शेमा होए तो जेमा वक्री वदाप शेमा वदार होए तो प्रकाशनी जड़प शेमा वदार होए तेमा जवदार होए शेमा तो पाणी मा तो आपर थी आपने जवाब मली जशे के प्रकाशनी सौथी वधू जड़प पाणी मा होए तो मित्रो आपड़े आप प्रक्रण नी अंदर गोडिय अरिसा गोडिय लेंस अनेना वामाटे जरुरी पारिबाशिक शब्दोनीमा आहीती मेडवी छे आ उपरां तापड़े वक्री भवान आंकनी पन चर्चा करी छे आशाराखू छू कि आप सहुने आप अब अधिबाबतो खोब स परस्ट समझे समझ पड़ी हशे नमस्कार आउ एक शेत्र छे गणवेश धारी सेवाओ चालो जानिये आकशेत्र विशे अने आकशेत्र मां कारकिर्दीनी विविद्ध तक विशे गणवेश धारी सेवाओमा कारकिर्दी अनन्य कोईक शेत्र मां कारकिर्दी थी अलक छे तेमा असाधारन हिम्मत बहादुरी बलिद अने मात्रु भूमी माटे प्रेमनी आवस्षक्ता छे। आ बेजोड गुणों अने तेने खुबज आदर्निय अने प्रतिस्टित कारकिर्दी बनावे छे। सैनीको अने अधिकारियों जे आपनी सरहदोने सुरक्षित करे छे। तेना थी मांडी ने चोकिदार सुधी बधा लोको आ गणवेशदारी सेवाओना क्षेत्रमा आवे छे। भारतिय कोस्ट गार्ड, आसाम राइफल्स अने स्पेशल फ्रंटियर फोर्सेस। त्रीजा प्रकारमा केंद्र अने राजिय सशस्त्र पोलिस दड़ो छे। तेमा मुख्यत्वे सेंट्रल रिजर्व पोलिस पोर्स, बॉर्डर सिक्योरिटी पोर्स, इंडो तिबेटियन बॉर्डर पोलिस, सेंट्रल इंडस्रियल सिक्योरिटी पोर्स, सशस्त्र सीमा बल, रेल्वे प्रोटेक्शन फोर्स अने स्टेट रिजर्ट पोलिस पोर्स न आधारे आमानी कोई पन सेवामा जोड़ावू शक्या चे आक शेत्रे मानसिक औने शारिरिक रूपे फिट होवू जरूरी चे बार्मु धोरन पूर्ण कर्या पची सत्तर थी 21 वरस्तनी वयनी वच्चे कोई पन व्यक्ती फिटनेस टेस्ट, मेडिकल टेस्ट अने लेखित परिक्षा माटे लायक छे जे गणवेशधरी सेवावमा प्रवेश्वा माटे फरज्या चे कोई पन व्यक्ती जे आ माप्तन पार करे चे ते सैनिक अथ्वा कॉंस्टेबल तरीके शशस्त्र दड़ो, पोलीस अथ्वा अर्ध लश्करी दड़ो माँ जुडाओ माटे लायक छे नियमी त्रिते प्रकाश्थती भरती जाहे रातो पर नजर राखवी जरूरी छे सवरक्षन बड़ो माँ एटले आर्मी, नेवी अने एरफोस माँ जुडाओ माटे बार माँ धोरन पची एंडिये प्रवेश परिक्षा आप्पानो विकल उपलब दचे आ परिक्षा UPSC द्वारा लेवा माँ आवे छे आर्मी माँ जुडाओ माटे कोईपन प्रवाव माथी बार्मू धोरन पूर्ण कर्या पची अरजी करी शकाए छे जोके नेवी औने एर फोर्स माँ जुडाओ माटे बार माँ धोरन माँ गणी औने भवतिक शास्त्र होवू फरज्याच छे प्रवेश परिक्षाने पास कर्या पची SSB इंटर्वियू औने तबीवी परिक्षान आवेश्षक छे एंजिलियारिंग अथ्वा अन्य कोईक शित्र माँ ग्रेजियूशन करया पची दड़ों माँ जुडावानी घणी रितों छे जे विध्यार्थियो ग्रेजियूशन दर्म्यान त्रण वर्ष उत्तम ग्रेड साते NCC पूर्ण करेचे तेमने लेकित परिक्षा माथी छूट माड़ेचे ग्रेजियूशन पची एरफोस अथ्वा CDS माटे AFCAT जे वी परिक्षाओ आपपवानों फिकल्प छे जे भारतिया मिलेटरी एकड़ेमी, इंडिया नेवी एकड़ेमी औने एरफोस एकड़ेमी माँ प्रविश मेडवा माटे मदद करेचे कोई पन अधिकारी तालीम एकड़ेमी द्वारा शौट सर्विस कमीशन मा जोडाई शकेचे बार मा धोरन पछी तबिवी अभ्यास्क्रावमों मा जोडाई ने शशश्त्र दळो द्वारा आवशक तबिवी सेवावमा जोडाई शकेचे तेविज रिते जुनियर कमिशन अधिकारी अथ्वा जेसियो तरीके शसस्त्र सेवाओं मा जोडाओं माटे विवित तक्निकी अभ्यास्क्रमों जेमके पैथोलोजी, लेबोरेटरी, रेडियोलोजी, होटल मेनेजमेंट, नरसिंग, वेगेरेनों समावेश थाई छे पोलिस सेवाओं मा जोडाओं माटे समयान तरे तेमनी भर्ती ड्राइव द्वारा आववू फरज्याच्चे ग्रेजुएशन पूर्ण कर्यापची जीपी एस्सी अथ्वा यूपी एस्सी परिक्षाव द्वारा अधिकारियों नी भर्ती करवामा आवे छे सीबी आई, आरे डबल्यू अथवा आईबी माटे पसंद्गी पन यूपी एस्सी द्वारा थाई छे ट्राफिक पोलिस विवाग द्वारा भर्ती माटे समान प्रक्रिया अनुसर्वामा आवे छे पोलिस दड़ों मा जोडाया पछी बहुविद आंतर विवागिय कारकिर्दी नी तक छे जने जड़पी शक्ये छे कारकिर्दी नों अन्य रस्तों छे सीधा गणवेश धारी सेववावमा थी सबंधित नथी ते खानगी सिक्योरिटी एजनसी ओ जे स्थानिक रिते कार्य करे छे गणवेश धारी सेवाव मां कारकिर्दी बनाव माटे शारिदिक सोस्ठाव महत वनूँछे कारण के ते खुबज मांग धरावतु प्षेतर शे तेमज मांसिक रिते खड़तल होवानू पन महत वनूँछे वर्तमान समाचार औने गती विदियों मां पन रूची धराववू महत वनूँछे आक शित्रों मां उपलब्द रूची, शमताव औने असंक्य तकना आधारे तमारा सपनानी कारकिर्दी पसंद करवानू शक्या चे